ग्लोबल अद्विटाइजर फॉर इनोवेटिव आउट्डॉर सुलूशन ग्लोबल अज़ा तंपनी इस नेवर कॉंप्रोमाइज ओन इस सर्विस, कॉलिटी एंड कमेट्म सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीजे बहार निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभी शेक कपूर जिन्होंने उन्हें लॉंच किया उनके साथ हाल ही में एक फिल्म मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसलिए लिखते हैं क्योंकि आप जब जूठ लिखना होता है आप अंगेस्ट को इलीगल एक्शन ही लिया सकता क्योंकि आपका तो नाम ही नहीं लिखा मगर उसकी डिस्क्रिप्शन होती है जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के गुंगराले बाल है जिसको नैशनल आवर्ड मिला हुआ है साइकॉटिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा तेईस ऑगस्ट दो हजार सत्रा को बॉलिवूड लाइफ सुशान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे बड़ा नार्सिस्ट है 16 दिसम्बर 2016 में मुंबई मीरर लिखता है कि सुशान एक ट्रक ट्राइवर की तरह लगता है 22 फर्बरी 2019 को मुंबई मीरर लिखता है कि पार्टी में तमाशा कर और यह जो बुद्धी जीवी ज़र्लिस्ट हैं यह जो चील कवए गिद हैं जो मुवी माफिय के पाले हुए हैं यह इसको मेंटल, इमोशनल, साइकोलोजिकल लिंचिंग को जनलिजम कहते हैं मेरे बारे मेरे बारे मेरे अस तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निकाले कि जब एक सुतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने इस जनलिस्ट को कांफरेंट किया आपको पता है उसी राचार सी समाज कुछ नहीं कहता है, कानून कुछ नहीं कहता है, मैंने उनको उन पे केस करने की कोशिश की मगर एक महिने बाद वह गायब होगे मेरी फिल्म होई गायब हो गये तो मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियात पर खड़ा है और कभी तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी मुंबई रफ्तार न्यूज की खबरे पसंद आने पर हमारी यूटूब चैनल को सब्क्राइब करें और लाइब करें